आज हम बात करने वाले हैं Pegasus के बारे में और ये किस तरह आपसे ज्यादा आपके मोबाइल को कंट्रोल कर सकता है। स्वागत है आपका, मैं हूं शम्स। Pegasus ये परेशानी का सबब बन चुका है, सरकार के लिए भी और विपक्ष के लिए भी। जहां पर विपक्ष सारे एक साथ आकर एक प्लेटफॉर्म पर यह कह रहे हैं कि उन पर Pegasus का हमला हुआ है और इसकी निष्पक्ष जांच की जाए। वहीं सरकार ये कह रही है कि लोकतंत्र को बदनाम करने की साजिश है। दरअसल Pegasus का खुलासा 10 देश के 17 मीडिया हाउस से जुड़े 80 पत्रकारों ने किया है। इस दौरान पेरिस के NGO forbidden stories और एमनेस्टी इंटरनेशनल के मुताबिक 50,000 से भी ज़्यादा फ़ोन नंबर पर Pegasus का हमला किया गया। इन नंबरों में दुनिया भर के 1000 से भी ज़्यादा सरकारी अफसर, पत्रकार, कारोबारियों और मानवाधिकारियों कार्यकर्ताओं की पहचान हुई। इसी बीच एक तरफ सियासत गर्म है तो दूसरी तरफ लोग जानना चाहते हैं कि आखिर ये Pegasus है क्या। Pegasus एक स्पाईवेयर है जो किसी की जासूसी करने के लिए तैयार सॉफ्टवेयर या मालवेयर होता है। इनका इस्तेमाल कंप्यूटर, फ़ोन या किसी दूसरे डिवाइस से जानकारी जमा करने के लिए किया जाता है। तो सवाल ये उठता है कि ये स्पाईवेयर हमारे फ़ोन और डिवाइस से किस हद तक डाटा चुरा सकता है। ये स्पाईवेयर आपकी डिवाइस में मौजूद तकरीबन हर जानकारी को चुरा सकता है। ये रियल टाइम फ़ोन कॉल को सुन सकता है या email, social media post, call logging, WhatsApp या टेलीग्राम जैसे end to end encrypt messages को पढ़ सकता है। यह यूज़र की लोकेशन के साथ यह भी बता सकता है कि वह चल रहा है या रुका हुआ है। मोटे तौर पर कहें तो स्पाईवेयर वह सब कुछ कर सकता है जो एक यूज़र अपने डिवाइस से कर सकता है। Pegasus का आधुनिक अटैक कोई लिंक या मैसेज डिवाइस पर नहीं भेजता, जिस तरह क्लिक करते ही मालवेयर आपके डिवाइस में फैल जाए। इससे इफेक्ट करने के लिए डिवाइस यूज़र के किसी एक्शन की ज़रूरत ही नहीं होती, यानी यूज़र को ना मिस्ड कॉल आती है, ना मैसेज और ना किसी तरह की कोई लिंक। Pegasus बनाने वाली इजरायली कंपनी NSO का इस पर कहना है कि उनका सॉफ्टवेयर केवल सरकारी उपयोग के लिए होता है। और ज़्यादा जानकारी के लिए लॉगिन करें www.silktv.com और हमारी डिजिटल सेवा का लाभ उठाने के लिए विजिट करें www.saifu.com।